हेलो दोस्तों, कैसे हैं आपको? आपके चैनल AYAT IT services welcome करता हूं, जहां पर आपको यूनिवर्सिटी और scholarship रिलेटेड छोटी बड़ी अपडेट्स मिलती रहती है। दोस्तों, एक नई अपडेट आई है scholarship को लेकर, जो आपके सामने मैं हाजिर कर रहा हूं। अब यहाँ पे एक नया सेशन जो है वो शुरू हो चुका है तेईस चौबीस का, और उसके लिए आपको scholarship लेने से पहले कुछ काम ज़रूर करना होगा जो समाज कल्याण की तरफ से नोटिस जारी की जा चुकी है। तो चलते हैं नोटिस की तरफ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अगर स्किप करेंगे तो कुछ पॉइंट मिस हो जाएगा, फिर आप कमेंट करेंगे सर वीडियो समझ में नहीं आई। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और पूरी बात आपको वीडियो वीडियो में मैं क्लियर करता हूँ। पहली चीज़ आप ये अच्छे से देख लें कि ये जो नोटिस है ये आजमगढ़ जिला समाज कल्याण की तरफ से मौजूद है। डेट आप देख सकते हैं, पत्र संख्या आप सारी चीज़ें देख सकते हैं। अब यहाँ पर ये नोटिस में क्या कहा जा रहा है मैं उसको भी बता दूंगा, बस वीडियो में आप बने रहें, ठीक है। अति महत्वपूर्ण है, लेकिन इस बार ये चीज़ें होनी है, ज़रूरी है दोस्तों। तो आप पहले जो है मैं पूरी न्यूज़ पढ़ता हूँ और स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस के, अगर आप तेईस चौबीस के आप scholarship भरेंगे तो उसी से रिलेटेड सारे प्रावधान यहाँ पे रखे गए हैं। अब यहाँ पे आप चलते हैं उपयुक्त विषय के निदेशालय समाज कल्याण उत्तर प्रदेश लखनऊ के पत्रांक इतने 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 में दिया गया। दिनांक अट्ठाईस द्वारा बीस इक्कीस के छात्रों के आधार अनिवार्य किए गए थे। यानी जो जान सकते हैं कि जो छात्र scholarship पे जो आधार लगाया गया था वो आधार कब लाया गया था, बीस इक्कीस इसको फॉलो कर दिया गया था। यह मैंडेटरी हो गया था आधार नंबर, ठीक है। पहला स्टेप ये फॉलो किया गया था यहाँ पर, ठीक है। इस चीज़ को आप समझिएगा। अब दूसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं कि आधार नंबर अनिवार्य किए गए। ऑनलाइन आवेदन पत्र छात्रों द्वारा भरे गए आधार नंबर का ऑथेंटिकेशन होने के पश्चात ही आवेदन पत्र अग्रसित होता था। ये पॉइंट भी आप सब जानते हो कि मोबाइल नंबर के बाद ही वो सारी चीज़ें होता था कि आपके आधार और मोबाइल नंबर का मैंडेटरी होना मस्ट है, तो उसके बाद जो होता था। ये ये भी आपको क्लियर हो गया। इसके बाद अब अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। इस संबंध में छात्रों के हाई स्कूल अंकपत्र में दिए गए नाम के आधार पर आधार कार्ड बनाया जाना आवश्यक है। अब यहाँ से मेन पॉइंट समझने वाली जरूरी है दोस्तों कि आपका जो भी डाटा होना चाहिए वो हाई स्कूल के अकॉर्डिंग, यानी नाम, पिता का नाम, जन्म तिथि, ठीक है, इतनी चीज़ें हाई स्कूल से मेल होनी है, तब जाकर आपका जो है ये ज़रूरी है, ठीक है। यदि किसी छात्र का आधार कार्ड बन गया है तो उसमें त्रुटि है तो उसे अंक स्कूल, यानी अगर आपका आधार कार्ड बन गया और आधार कार्ड में और हाई स्कूल की मार्कशीट में दोनों नाम अलग है तो आप हाई स्कूल के मार्कशीट के अकॉर्डिंग अपने डाटा को सही करा लें और उसको अपडेट किया जाना है। यानी अगर आपको किसी भी तरीके की जो कुछ भी अपडेशन वो आपकी मार्कशीट के अकॉर्डिंग अपडेट करा ले तो आपकी scholarship आ जाएगी, ठीक है। थोड़ा नीचे भी चलते हैं और पूरी न्यूज़ आपको यहाँ पे मैं क्लियर कर दूंगा ताकि आपको किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। तो उसके बाद देख लीजिए, यदि किसी माता पिता की पुत्री विवाह हो गया, अब यहाँ पे देख सकते हैं अगर शादी हो गई है तो आधार कार्ड में पति का नाम एवं ससुराल के पते का अपडेट कराया जाना है। यानी अगर लड़की है उसकी शादी हो गई है तो उसमें जो ये सारी चीज़ें जो होनी, यानी उसके वहाँ पे है फादर नेम की जगह किसका नाम होगा, उसके हस्बैंड का नाम यहाँ पे लिखा होना चाहिए और उसका पता यहाँ पर होना मस्ट है, ठीक है, ये चीज़ होगी। यदि आधार कार्ड में छात्र का नाम, जन्मतिथि अथवा आधार नंबर मिसमैच होगा तो ऑथेंटिकेशन होने का अग्रसित नहीं होगा। यानी अगर आप यहाँ पे इस पॉइंट को भी आप गौर करें, इस पॉइंट में भी कि अगर आपका किसी भी तरीके का कोई भी नाम जो है या जन्मतिथि आधार नंबर मिसमैच होता है, कुछ भी एक लेटर एक स्पेलिंग, फॉर एग्जांपल जैसे मेरे एक प्लेयर आयत नाम की ये चैनल मान लीजिए नाम है, ठीक है, अब इस आयत अगर इसके नाम से होगा, इसके नाम से मार्कशीट है और आपने आधार कार्ड को नाम ये करवा दिया, तो ये मान के चलिए कि ये गलत है, क्योंकि डबल ए नहीं होगा, जबकि जो भी चीज़ है वो आपको मार्कशीट के अकॉर्डिंग करानी होगी। तो ये चीज़ आप बहुत अच्छे से ध्यान रखें, ये चीज़ें यहाँ पे रहती है, ठीक है। बहुत से लोग डेट ऑफ बर्थ का भी इशू आता है, ठीक है, तो यहाँ पे आधार नंबर अग्रेषित होगा। उक्त के आधार में छात्र हेतु स्तर से रजिस्ट्रेशन के समय उसका व्यक्तिगत विवरण ऑफटेज किया जाएगा। इस समय की तरह का व्यक्तिगत विवरण यथा नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, जेंडर, फोटो का आधार ऑप्टेज होगा, यानी वो सारी चीज़ें चेकिंग की जाएंगी। इसका समस्त छात्रों के आधार कार्ड में उसका समस्त व्यक्तिगत विवरण यदि कुछ त्रुटि है तो उसका आधार कार्ड में उसे पुराना फोटो लगा हो तो उसे अपडेट कराते हुए नए फोटोग्राफ के साथ आधार कार्ड को कराया जाना, यानी आपको अब आपकी फोटोग्राफ को भी अपडेट कराना है, ठीक है दोस्तों। ये सब जो, जो नोटिस आई है मैं उसी की बात कर रहा हूँ, तो ये सारी चीज़ें आप कर लें। अगर निर्देश के जिन छात्रों के आधार कार्ड नहीं है तो उन्हें अभियान चलाकर बनवा लिया जाए और आधार कार्ड में गलत डाटा है तो उसे अपडेट करा, यानी आप फोटो से लेकर आप हर चीज़ जो कुछ भी हो वो सब अपडेट करा ले। फोटो तो खैर लोग चेंज होती है, इसको अपडेट कराना मस्ट है, लेकिन और भी चीज़ों का अपडेट, आपका नाम है वो हाई स्कूल के अकॉर्डिंग करा दे, फादर नेम जो है उसको हाई स्कूल के अकॉर्डिंग मार्कशीट करा दे, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, पता, सब कुछ आप इस चीज़ को करा ले, बहुत ज़रूरी है। यानी scholarship ये सारी चीज़ें। तो आप ये नोटिस है, इसी वे में सारी चीज़ें आपको समझ में आ चुकी हैं। अगर कोई डाउट लगता है तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ, और इसके बाद जल्दी मैं अपडेट लेकर आऊँगा दोस्तों कि आपको अगर scholarship में कब से scholarship भरना है, कब से शुरू होगा, कब से अग्रेषण होगा, वो सब कुछ मैं जल्दी आपको इसमें खुल जा रहा है नई वीडियो में वो सारी बातें क्लियर करूंगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों मेरी बात आपको समझ में आ चुकी होगी। अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ऑलरेडी मैंने नंबर दिया हुआ है, आप नंबर डिस्क्रिप्शन नंबर दिया, आप मुझे कांटेक्ट करके अपनी हेल्प ले सकते हैं। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर पर रहें, सुरक्षित रहें।